बस बहुत हुआ गनेश ये तुम्हारी कैसी उद्दण दता है कदाचे दोश तुम्हारा ने मेरा और मेरी ममता का ही जो एक के बाद एक मैं तुम्हारी सभी भूल शमा करती करती सर प्रथं तुम्हें रंगोली की सुन्दर्ता को खंडित किया जिसे मैंने तुम्हारा बोला योगदान समझा फिर जब तुम्हें रसोई क्रीमे धूल को प्रवाहित किया उसे मैंने तुम्हारे बालेपन का परिराम समझे पिर तुमने विधी के विप्रीब जाकर स्वामी की पूजा थी उसे भी मैंने तुम्हारी भोली भक्ती समझ कर सुईकार कर लिया कि दूआप जो तुमने किया है गणेश वो ना भुलापन और ना ही बालेपन वो अनुशासन हींता है, जो मैं कदाचित स्वीकार नहीं करूँ मैं अन्यस सभी भूल से सती हूँ गणेश किन्तो स्वामी की प्रती उदंडिता का दुस्सा हस मैं कदापी नहीं सेहन करूँ जैगा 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 जसी उस मैं देहीं जर्शी इनका उब्र उस उप्रजानी भोलापन बालपन स्वीकार है मुझे किन्तु अनुशासन हींता नहीं तुम्हारे इस अनुशासन हींता का दंड तुम्हें अवश्य मिलेगा गड़े माता आपका दंड सहश स्वीकार है मुझे मा क्योंकि मैंने जोबी किया वो आपके क्रोध को चागरत कर आप से दंड पाने के लिए ही किया आप सब दंड पाने के लिए ही किया तुमने यह अनुशासन हींता किसी विशेश आशे से की थी किन्तु क्यों गणेश? कहो गणेश, क्या कारण था तुम्हारे इस आचरण का? मुझे शमा कर दीजिए मा, मैं ऐसा करने पर इसलिए विवश्था जिससे आपके समक्ष ये सत्योजागर हो कि ममतासुर आपकी ममता का अनुचित लाब उठा कर कितने भयंकर पाप कर रहा है और आप अपने कठोर रूप में प्रकट होकर उसे अनुशासित करें मा, आपके समक्ष भूलेपन और असाहयता का स्वांग कर ममतासुर अपने कुटिलता और कुरूरता को आपकी दृष्टी से चपाने में सफल हो रहा था आप मुझे आशिरवाद के रूप में ऐसी शक्ति प्रदान कीजिए कि मैं अपने सुपट पर चलने में आश्वस्त रहू और मुझे कोई भी किसी बेप्रकार से आहत मा कर सके पूर्ण रूर से निर्वस्त रहोकर पवित रणदी में स्नान करें वो प्राणी मात्र एक रुक्ष के समान होता है मैं तुम्हें श्राब देता हूं तुम दोनों भी इसी क्षण रुक्षों में परिवर्तित हो जाओगा हाँ मा एक ओर तो वो आपसे माता का स्ने पाकर स्वयम को सुरक्षित कर रहा था और दूसरी ओर अपने विकार से सभी को प्रभावित कर रहा था यहां तक कि उसमें तो अपना कुप्रभाव महाबली हनुमान जी और माता अंजना पर भी कर दिया पुत्र एक मा की ममता का भाव तो अत्यंत पावन जिसके कारण वो अपनी संतान के हित में महान त्याग करने के लिए तत्पर रहती किन्तु ममता की अत्य जब विकार का रूप ले ले तो ना मा का भला होता है और ना ही संतान का मैं भी ममता से प्रभावित होकर ममता सुर की कपट और कुटिलता को देख पाने में असमर्थ होगा इसलिए दंड के अधिकारी तुम नहीं हो पुत्र गनेश वो दुष्ट ममता सुर है गुरुकल यहां तो शिष्य शिक्षा प्राप्त करने आते हैं ना तो फिर इन्हें तो वही शिक्षा प्राप्त होनी चाहिए जो मैं निर्धारित करूंगा अधिक मुझे अपने ये किसी बड़े अदेश्ग का पास क्यों हूं विकिन्तों मुझे तो 64 योगीनियों के रख्षा प्राप्त है मेरा कुई आखिट कैसे हो सकता है यह योगीनि देवी मुझे इतनी खुरदे दिश्टे जिख़्ेव देखरे हैं यह इसा संकत्चा रहा है मचपर, अब क्या करो हुँ मैं इतने आवेशित के हो ओरही है यह सब योगीनिया पर अब ये शिव पुत्र भी इन शिव गनों के साथ यहां पर पहुंच के मेरी सुरक्षा तो यहां से प्रस्थान परने में ही है माते अपने दुर्गा रूप में क्यों आई है यहां माते? अभी तक इसने मात्र मा की मम्ता ही देखी थी किन्तु आप उनका क्रोध भी देखने गाई मम्ता का अनुचित लाब उठाकर मुझे ही नहीं समस संसार को प्रभावित करने का अपराद किया है तुमने मम्ता सुर जिस्ता दंड अब तुम्हे अवश्यप्राप्थ होगा यह मात्र तुम्हारे लिनी संसार के उस प्रत्येक बालत के लिए सीख जो बफ्ता का दुरोप्योग कर अपने माता पिता की आग्या का उलंगन करता है आज तुम्हारे उधारण द्वारा संसार को यह ग्यात होगा कि तुम्हारे जैसी संतार अपने जीवन में किस प्रकार का परडान का सामना करने के लिए विवश होती है कि अगारे जीव जामना एक यजए आपारे जाड़े जामना एक यजए आपारे जामना एक यजए कि अजए इस कीट के समान, मैं भी इस प्रिजवी के बेदर प्रविशकर, सुहम को इस दंड से मुक्त कर सकता हूँ मम्तासोर, आज तुम्हें अपने सभी पापों का दंड अवश्य प्राफ्ट होगा यह दुष्ट तो भूमी में प्रवेशकर अदरिश्य हो गया इतना दुस्ता हस इस दुष्ट का क्यों जोड़ कि इस दुष्ट क्यों तुम्हें अपनों, इस दुष्ट क्यों आस। क्योंदर यद्वड़वश्य अवकर, यूज़ को बदकता बमाजल आनुज गनेश मैंने पूर्व में ही कहा था कि मा की ग्रोधागनी और उनकी शक्ति को शान्थ करना अतन्त कटिन होगा अब कहीं उनके ग्रोध के कारण समस्त श्रिष्टी पर ही सकटना जाना है माता के त्रिषूल में तो जिस प्रकार की उर्चा का संग्रह हुआ है उसके प्रभाव से तो समस्त प्रत्वी दो भागों में विभाजित हो जाएगी और उसके प्रग्राम सो रूप समस्त जीवों को अत्यंत कश्ट होगा मौधिनेशिही महा सुर्गिनाखिया हन्स मता मुझे शमा केजिये माँ यदि आमने अपने त्रिषूल को प्रत्वी पर लक्षित किया तो उस दुष्ट असुर का दंड समस्त स्विष्टी को भुगतना होगा आप मुझे आग्या दीजिये मा कि मम्ता सुर्प्रत्वी के गर्ण में जहां भी छपा है मैं उसे वहां से गूंद कर आपके समक्ष प्रस्तुत करूँ उचित है पूत्र गनेश, तुम मुझे शीग्र यहां लेकर आप क्योंकि मैं मम्ता सुर्कों मम्ता की पवित्रभावना की अति उत्पन कर उसे विकार में परिवर्टित नहीं करने दूंगी अनुज गनेश तुमने माता को वच्छन तु दे दिया किन्तो हम पृत्वी के इतने छोटे से छिद्र में प्रवेश कैसे करेंगे माता के करोद के कारण यह कैसी दुर्दशा हो गई है मेरी अब अत्यमत सावधान रहना होगा मुझे अब तक तो वह पृत्वी में प्रवेश कर ना जाने कहा छुप गया होगा अनुज कि इसी का प्रवेश करना असंभव के समान है असंभव के समान नहीं अब असंभव भी है अब यहां पर यहां पर मजे कोई नहीं डूट सकता अब तो बस एक ही व्यक्ति है जो हमें ममता सुर्थ तक पहुंचाने में हमारी सहायता कर सकते हैं यह किसकी बात कर रहें गणेश जी ऐसा कौन हो सकता अब किन्तु ऐसा कौन है अनुज गणेश जो इतने छोटे आकार के प्रवेश्थान से हमें प्रिथ्वी की भीतरी सुरंगों में ले जा सकते हैं बताईए गणेश जी नागराज शेशनाग जी धरती की ऐसी कोई सुरंग नहीं जहां शेशनाग जी ना पहुँच सके प्रभु शेशनाग वासुकी जी मैं आपसे अनुरोद करता हूँ कि किरपया मेरी सहायता करने की किरपा कीजिए प्रभु श्री गनेश जी ने सहायता है तु मेरा वाहन किया है किरपया मुझे आग्या दीजिए ताकि इस महान किशन का साक्षी बनने का सवभाग्य प्राप्त कर सकूँ अग्या प्राप्त कर सकूँ प्रणाम लंबोतर गड़ेजी जी प्रणाम कुमार कारते केई जी वो मम्तासुर्फ प्रथवी के तलके कितनी ही गहराई मैं क्यों ना चुपा बैठा मैं आपको उसके निकट अवश्य पहुचा सकता हूं कब अख जी जी अट टुझे गड़े जी मुझे यहां श्येशनाग जी के साथ अकट reality मुझे यहां से अख दोन अच्जाहिए जहां छेसनाग जी नहीं पहुच्छar मैं आपका धांदेवा mister scria के लिए मुझे सपरण किया ममतासुर को रोकने हे तू आपका वाहन बनना मेरा परम सौभाग्य होगा पबू अधफुत शेशनाक जी जो स्वयम शरी हरी नरायन की शैया है वो वाहन बनेंगे गड़ेश जी के हे महान शेशनाक जी मेरा वाहन बनकर आप मेरी बहुत बड़ी सहायता करेंगे किन्तु अब हमें इस कार्य में तनिक भी विलंब नहीं करना चाहिए जी प्रभू स्वामी सरवथा दिव्य और अनूटी घटना का आरंब हो रहा है देवी अब हम एक अत्यांत अध्भोध द्रिशके साक्षी बनेंगे नाक्तो जाग्रित कुंडलिनी शक्ती के प्रतीक हैं अर्थात परम ब्रहम सरूप हैं और संपून स्रिष्टी में दोई हैं जो जाग्रित कुंडलिनी से सोशोभित होते हैं एक जो उन्हें अपने कंठ में दारन करते हैं अर्थात स्वेम जगत पिता महादेव और दूसरे हैं जो जाग्रित कुंडलिनी की शहियां पर विश्राम करते हैं स्रिष्टी के पालनहार प्रभु श्रीहरी नाराया और अब जाग्रित कुंडलिनी को अपना वहन बनाने का सामर्थ्य रखने वाले तीसरे होंगे श्रीकडेश श्रीकडेश ग्रमदेव का कथन उचित प्रतम पूजी कनेश के दिव्य अवतार के दर्शन प्राप्त करना अत्यन्त आनन्दायक होगा ऐसे दिव्य दर्शन हम सभी को इस आलों के घटना के प्रत्यक्ष दर्शन करने चाहिए प्रत्यक्ष दर्शन करने चाहिए प्रत्यक्ष दर्शन करने चाहिए ममता सुन अपने ममता के विकार से जगत के सभी शुपकारें जो विगन उत्पन किया है उसी विगन उत्पन करने है तो प्रतम पूजी कनेश ने विगन राज अवतार धारन किया है ओ गणपती विगन राजो लंब तुन्दो को जाना आईए शेशनाग जी अब हमें शीगरिता करनी चाहिए जिससे हम उस दुष्ट को मा के समक्ष प्रस्तुत कर सकें आज ममता की अती जिसने ममता सुर के कारण है मोव विकार का रूप ले लिया है विगन राज गणेशा जिसका अंत करेंगे यह कैसा महा संकट्छा है मुझ पर क्योंकि अब माता मेरी रक्षा नहीं करेंगे और ना ही गणेश जी मुझे किसी प्रकार सुरक्षित रहने देंगे मेरा पचाव इसी में है कि मैं महानायक भंडा सुर के तबस्य फून होने तक किसी भी प्रकार इन सब के द्रिष्टे से पचा रह सकूने तो यहां तो रास्ता ही बंद है आगे जाने का तो कोई मार की नहीं करेंगे तो किसी थालर सकता है झालर सब प्रकार रह सकता है माता-पिता की कठोड़ता भी सम्मानिय है क्यूंकि उसमें संतान का हित चिपा होता है